हेलो फ्रेंड्स वल्कम टू माई यूट्यूब चैनल डॉली चॉदिस किचिन आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार सा बैंगन का बरता ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है इसको अफ लंच डिनर किसी भी टाइम एंजॉय कर सकते हैं चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं बैंगन का भरता इसके लिए मैं ले रही हैं दो बैंगन मैंने अच्छे से वाश कर लिए हैं और इसके बाद में इस पर चारो तरफ अच्छे से हाथ से चिकनाई आप घी या तेल कुछ भी यूश कर सकते हैं लगा कर इसको मंदी आज करके कु देखिए एक तरफ से भुन चुका है मैंने दूसी तरफ से पलट दिया है इसी तरह दूसरे बैंगन को भी हम पलट देंगे फ्रेंड्स दोनों बंगन भुन कर तयार हैं, अब हम इने चेक करेंगे बंगन भुन गया है, इसको चेक करने का सबसे अच्छा तरीका है कि हम एक नाइफ लेंगे और उसे हम अच्छे तरीके से इसमें डालेंगे यदि पो smoothly जा रहा है इट मिस बेंगर अंदर से बुनकर तयार है दोनों बेंगर इसी तरह चेक करेंगे और साइड में इन्हें ठंडा होने के लिए रख देंगे अभी gravy के लिए मैंने लिए हैं प्याज, टमाटर और हरी मिर्च इन्हें मैंने बारी काट लिया है, अब हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लेंगे इसमें सबसे पहले मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हींग इसके बाद एक चमच्च साबू धन्या लेंगे, इसे हतेली की सायता से मसल कर इसमें डाल देंगे अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई प्याज प्याज को अच्छे से चला कर सुनहरा होने तक भूनेंगे प्याज को हम लगातार अच्छे तरह से चलाते रहेंगे जिससे की वो अच्छे तरह से भून जाए प्याज भून कर तयार है अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ टमाटर और हरी मिल्च इसे भी डाल कर हम अच्छे तरह से चलाएंगे इसे मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे सभी मसाले इसमें मैंने डाली है लगबग आधा चमच हल्दी धनिया पाउडर लगबग आधी चमच लालमेश पाउडर एक चमच नमक आप सभी मसाले अपने स्वाद के अनुसार कम या जादा कर सकते हैं अब हम इने अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर देंगे और धीमी आज पर इस मसाले को पकने के लिए छोड़ देंगे अब हमने जो बैंगन भून कर अलग रखे थे उसको हम कुछ इस प्रकार से छील लेंगे चाकू की साहता से इसकी उपरी परत हम अच्छे से हटा देंगे इसको अच्छे तरह से छीलने के बाद हम इसको कुछ इस तरह से काट कर फैला कर देखेंगे क्योंकि बैंगन में कीड़ा लगने के चांस होते हैं तो इसे हम अच्छे तरह से चेक करेंगे और फुर चाकू की साहता से इसे अच्छे से मेश कर लेंगे अब हमारा टमाटर प्याज का मेशन अच्छे तरह के से भुन कर तैयार है देखिए ग्रेवी से घी अलग हो गया है अब हम इसमें ये भुना हुआ बैंगन जो हमने चील लिया है इसको डालेंगे और डालने के बाद इसको अच्छे तरह के से चलाएंगे इसको पाँच मनट के लिए मंधी आज पर पकने के लिए हम छोड़ देंगे बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे पाँच मनट हो चुके हैं और हमारा बैंगन का भरता भी अच्छे तरहीके से बनकर तैयार है फ्रेंड्स इसे आप लंच डिनर कभी भी बना सकते हैं और पराठे रोटी जिसके साथ आप खाना चाएं खा सकते हैं अब हम गैस बन कर देंगे, बैंगन का बरता बनकर तयार है, इसको मैं गार्निश कर रही हूँ, बारिक कटे हुए हरे धनिये से, फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं, और मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें